हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं आज है दिवाली और यहाँ राधा श्याम और श्याम के पापा चंदा के घर जा रहे हैं। चलिए देखते हैं आगे की कहानी में क्या होता है।
अरे भाई चालू हो जा, चालू भी हो जा। अरे खटाई तो बीच में ही बंद हो गई, मैं क्या करूँ, तो चालू ही नहीं हो रहा है। लगता है गाड़ी खराब हो गई है। राधा देखो ना भाई, मैं कब से चालू करने की कोशिश कर रहा हूँ। अरे चालू भी हो जा।
अरे श्याम के पापा रहने दीजिए।
अरे नहीं राधा रुको, मैं चालू करता हूँ।
अरे नहीं श्याम के पापा रहने दीजिए, शायद ना चालू हो। चलिए हम एक काम करते हैं, पैदल ही चलते हैं, गाड़ी चालू करने में बहुत ज़्यादा समय बीत जाएगा और एक तो हम पहले ही लेट हो चुके हैं।
अरे हाँ राधा तुम सही बोल रही हो, चलो पैदल ही चलते हैं और क्या कर सकते हैं।
और फिर यहाँ सभी पैदल ही चंदा के घर के लिए निकल पड़ते हैं। चलिए धीरे धीरे जाएंगे, पहुँच जाएंगे। और ये है चंदा का घर। यहाँ दिवाली की तैयारियां जोरों शोरों से चल रही है। यहाँ सोनम के पापा लाइटिंग कर रहे हैं और यहाँ सारे बच्चे पटाखे जला रहे हैं।
मुझे तो नहीं लगता है।
ये मैं जलाऊंगी। अरे भाई सोनम के पापा क्या कर रहे हो, थोड़ा जल्दी जल्दी कीजिए, जल्दी जल्दी लाइट लगाइए।
अरे हाँ सोनम की मम्मी, लाइट ही तो लगा रहा हूँ, देख नहीं रही हो।
इसलिए तो बोल रही हूँ सोनम के पापा घर में कम और अपने ऊपर ज्यादा लाइटिंग कर रहे हैं, थोड़ा घर में लगाइए और भी अच्छा कीजिए, थोड़ा जल्दी जल्दी हाथ चलाइए। देखिए अभी मेहमान भी आना शुरू हो जाएंगे और लाइटिंग ही नहीं हुई है।
अरे हाँ सोनम की मम्मी, जाता हूँ लगा देता हूँ जल्दी से। देखो आज मैं पूरे घर को जगमगा दूंगा। हाँ हाँ हाँ, मेहमान देखते ही रह जाएंगे। चलो लग तो गया है लाइटिंग अच्छे से, अब तो बस रात होने का इंतजार है, फिर मैं पटाखे जलाऊंगा, बहुत ही ज्यादा मजा आएगा। हाँ, हाँ, हाँ। चलो जाकर देखता हूँ भाई ये बच्चे क्या कर रहे हैं। देखो तो जरा इनको, ये तो बस फटाके में ही लगे हुए हैं, जैसे दिवाली सिर्फ पटाखों के लिए ही होती है। अरे बच्चों क्या कर रहे हो तुम, चलो चलो कुछ और भी करो काम। इतने सारे व्यंजन मिठाइयाँ बनी और तुम सब लोग पटाखों में घुसे हुए हो। चलो बच्चों जाओ, थोड़ी बहुत मिठाई भी खा लो।
अरे हाँ पापा खाएंगे ना, आप चिंता क्यों कर रहे हैं, हम तो बस पटाखे देख रहे थे, रात होने तो फिर हम बहुत ज्यादा पटाखे जलाएंगे, बहुत ही मजा आने वाला है।
हाँ हाँ अंकल, मुझे भी पटाखे जलाना है, देखना आज मैं रॉकेट अनार सब जलाऊंगा, बहुत ही मजा आने वाला है। <laughs>
अरे हाँ राहुल, लेकिन हमारे साथ ही जलाना, अकेले अकेले नहीं, वरना देख लेना तुम। और हाँ थोड़ा रात हो जाने दो फिर जलाएंगे। चलो दोस्तों तब तक हम मिठाइयाँ खाते हैं, बहुत ही मजा आएगा। मम्मी ने बहुत ही यम्मी यम्मी मिठाई बनाई है। अरे सोनम लेकिन देखो राहुल पूरे पटाखे जला देगा, हम यहीं पर बैठकर इसकी निगरानी करते हैं, देख लेना इस लड़के के ऊपर भरोसा करने लायक नहीं है, यहीं पर रुको। अरे हाँ चिंकी तुम सही बोल रही हो, लेकिन थोड़ा मशका तो लगाने दो। अरे नहीं चिंकी, राहुल नहीं जलाएगा, है ना राहुल? चलो हम मिठाई खाते हैं पहले।
अरे हाँ हाँ भाई तुम दोनों लड़कियां भी ना, चलो पहले मिठाई खाएंगे फिर रात में पटाखे जलाएंगे। चलो। अरे मुझे काजू कतली चाहिए, चलो चलो।
चलो चलो मिठाई खाते हैं ये। चलो चलो खाएंगे मिठाइयाँ। हाँ हाँ चलो खाते हैं।
अरे इन बच्चों को तो देखो कितने ज्यादा खुश हैं। चलो अच्छा है। अच्छा नेहा चलो चलो हम दिए भी जला लेते हैं जल्दी से। अरे हाँ हाँ चंदा चलो जला लेते हैं जल्दी से, देखो अंधेरा भी होने वाला है, असली मजा तो रात में आएगा। हाँ नेहा तुम सही बोल रही हो, मैं तो बहुत ही ज्यादा खुश हूँ। अच्छा मैंने अभी तक तुम्हें दिवाली विश नहीं किया, हैप्पी दिवाली नेहा, दिवाली की ढेर ढेर शुभकामनाएं। अरे हाँ चंदा तुमको भी। <laughs> लेकिन पता नहीं राधा कहाँ पर रह गई, अभी तक नहीं आई, उसे भी मुझे दिवाली की शुभकामनाएं देनी थी। अरे हाँ चंदा वो आ ही रहे होंगे, तुम चिंता क्यों कर रही हो, सारे मेहमान आने वाले हैं। अच्छा नेहा तुम्हारा बहुत ही ज्यादा शुक्रिया, तुमने कितनी ज्यादा मदद की मेरी। <laughs> अरे हाँ सोनम, सोनम जरा यहाँ पर आओ बेटा, तुमसे मुझे कुछ काम है। अरे अरे मम्मी क्या हुआ, क्या काम है? रुकिए मैं अभी आती हूँ, देखिए मैं मिठाइयाँ खा रही थी। अरे सोनम आओ तो। अच्छा ठीक है मम्मी मैं अभी आती हूँ। राहुल मैं अभी आती हूँ, ठीक है ना? बोलिए मम्मी क्या बात है, कुछ बोलना था आपको है ना? अरे सोनम वो मैं बोल रही थी ना, थोड़ा जाकर देख आओ कि राधा कहाँ पर रह गई, थोड़ी दूर पे होगी तो दिखाई दे पड़ जाएगी, जाओ जरा देख लो एक बार। अच्छा ठीक है मम्मी मैं जाकर देखती हूँ। मम्मी बिना वैसे थोड़ी देर में तो आ ही जाएंगी राधा आंटी, फिर भी मैं देख के आ जाती हूँ। चलो जल्दी जाती हूँ ना, चिंकी और राहुल पूरा मिठाई खा लेंगे। चलो देखती हूँ, राधा आंटी तो दूर दूर तक नहीं दिखाई दे रहे हैं। अरे मुनमुन पटाखे चला रही हो? अरे चलो जाती हूँ, मम्मी को पहले बता देती हूँ। मम्मी मम्मी राधा आंटी नहीं दिखाई दी, वो तो दूर दूर तक नहीं दिखाई दे रही है, आप थोड़ा और इंतजार करिए। अरे हाँ सोनम वही करना पड़ेगा, आखिर क्या कर सकती हूँ मैं, पता नहीं राधा इतना देर क्यों कर रही है।
अरे भाई सोनम की मम्मी मैं तो तुम्हें बताना ही भूल गया, वो अभी कृष्णा का फोन आया था, उनकी गाड़ी बीच में ही खराब हो गई है, तो शायद वो लोग पैदल ही आ रहे हैं, इसीलिए उन्हें इतना ज्यादा देर लग रहा है, तुम थोड़ा इंतजार करो भाई।
ओह अच्छा ये बात है, तभी तो मैं बोलूँ राधा तो कभी भी इतना लेट नहीं करती है। <laughs> मैं भी ना, चलो थोड़ा देर और इंतजार करती हूँ, राधा आ जाएगी, फिर उसे भी दिवाली की शुभकामनाएं दे दूंगी, फिर हम सब साथ में मिलकर दिवाली मनाएंगे। चलो जाती हूँ, तब तक देखती हूँ कुछ और काम रह गया हो तो कर लेती हूँ। और यहाँ राधा श्याम और कृष्णा चंदा के घर आ जाते हैं।
अरे भाई दिवाली की ढेर ढेर शुभकामनाएं, हम आ गए।
हाँ दीदी मैं आ गई।
अरे भाई कहाँ पर हो सोनम की बाबा, मुझे तो कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। आप सबको हैप्पी दिवाली।
अरे चंदा दीदी आपको भी हैप्पी दिवाली। दीदी मुझे माफ कर दीजिए, आने में थोड़ा सा देर हो गया, वो क्या है ना गाड़ी ही खराब हो गई बीच में, फिर हमें पैदल ही आना पड़ा। अरे हाँ हाँ राधा कोई बात नहीं, मुझे पता चला। चलो आ जाओ गले मिलो, हैप्पी दिवाली तुम्हें। अरे हाँ दीदी आपको भी दिवाली की ढेर ढेर शुभकामनाएं। <laughs> अच्छा चलो अब तुम आ गई हो ना, अब दिवाली में चार चांद लग जाएंगे। <laughs> अरे दीदी सच में क्या? हाँ राधा। अच्छा दीदी रुकिए, मैं श्याम को सोनम को देकर आती हूँ, वो सब साथ में खेलेंगे, फिर हम सब भी साथ में पटाखे जलाएंगे। अरे हाँ राधा जाओ।
सोनम, सोनम बेटा, चलो चलो राधा और नेहा बाकी के दिए भी जला देते हैं अच्छे से, पूरा घर चमकने लगेगा। देखो अंधेरा भी हो गया है, पटाखे जलाने का भी टाइम हो गया है।
अरे भाई मेरे यार आओ गले लग जाओ, दिवाली है भाई। और देखो ना हमारे कुर्ते भी सेम है। दिवाली की ढेर ढेर शुभकामनाएं। अरे हाँ भाई कृष्णा, तुमको भी दिवाली का ढेर ढेर शुभकामनाएं। और हाँ कुर्ता तो हम दोनों का एक ही जैसा है, एकदम जुड़वा भाई दिख रहे हैं। अरे क्या जुड़वा भाई, तुम कितने लुकड़े हो और मुझे देखो। अरे हाँ हाँ चलो हमें भी मिठाइयाँ खिलाओ भाई।
चलो दिए जला देती हूँ, पूरा घर चमकने लगेगा। नेहा दीदी आप वहाँ के जला दीजिए, मैं यहाँ के सारे दिए जला देती हूँ। <laughs> और यहाँ पर राधा दिए जलाने लगती है। अरे दीदी हाँ हाँ वहाँ के भी जला दीजिए। हाँ हाँ राधा मैं जला रही हूँ। अरे वाह आज तो मजा ही आने वाला है। <laughs> घर कितना ज्यादा सुंदर दिख रहा है, लाइटिंग भी कितनी अच्छी हुई है। सोनम के पापा ने बहुत ही अच्छी लाइटिंग की है।
चलो वहाँ की भी जला देती हूँ। और बताइए सोनम के पापा, खेती बाड़ी कैसी चल रही है? अच्छा रुको पहले मैं मिठाई खा लेता हूँ, आप भी पहले मुंह मीठा कीजिए फिर कोई बात शुरू करेंगे। हम्म, अरे हाँ कृष्णा, मैंने तो खाना भी शुरू कर दिया, कितने स्वादिष्ट लड्डू है। सोनम की मम्मी के हाथों में तो जादू है। अरे हाँ सोनम के पापा तुम सही बोल रहे हो, कितना स्वादिष्ट है ये।
और यहाँ पर सभी फुलझड़ियाँ जलाने लगते हैं। अरे वाह कितना मजा आ रहा है। <laughs> राधा देखो जरा कितना अच्छा लग रहा है, है ना?
हाँ दीदी आप सही बोल रही हैं। अरे वाह,
अरे मेरा तो खत्म होने वाला है। अरे नहीं मेरा खत्म हो गया। अरे राधा तुम्हारा तो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा है। अरे दीदी मेरा भी खत्म हो गया। अरे देखो तो जरा मम्मी और राधा अंदर कैसे फुलझड़ियाँ जला रही हैं, मैं भी जलाऊंगी। चलो चलो जाती हूँ, बहुत ही ज्यादा मजा आ रहा है। फुलझड़ी जलाने में तो सबसे ज्यादा मजा आता है। मम्मी मम्मी मैं भी जा रही हूँ जलाने, जला सकती हूँ ना फुलझड़ी? अरे हाँ हाँ सोनम बेटा क्यों नहीं, जलाओ जलाओ, लेकिन थोड़ा सावधानी से, ठीक है ना? इसकी चिंगारियाँ बहुत ही ज्यादा निकलती हैं तो थोड़ा दूर ही रखना बेटा। चलो चलो जलाओ, दिए में से आग लो, अभी देखना बहुत ही ज्यादा मजा आएगा। चिंकी बेटा, राहुल बेटा तुम भी आ जाओ, तुम सब भी जला लो। <laughs> अरे वाह देखो तो जरा बच्चों को कितने ज्यादा खुश दिख रहे हैं। <laughs> बहुत ही अच्छा लगता है बच्चों को इतना ज्यादा खुश देखकर। देखिए सोनम के पापा। <laughs> चलो चलो मैं भी चलाती हूँ। अरे वाह मजा आ जाएगा। अरे अरे जल क्यों नहीं रहा, इतना टाइम क्यों लग रहा है? अरे जल भी जाओ भाई। अरे लगता है जलने वाला है। ये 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 मेरी फुलझड़ी जल गई। अरे वाह अरे वाह कितना मजा आ रहा है। <laughs> ये ये मम्मी देखिए मुझे बिल्कुल भी डर नहीं लग रहा है, कितना मजा आ रहा है। चिंकी देखो, राहुल तुम भी देखो, मैं नहीं डरती हूँ। ये ये। <laughs> और यहाँ सोनम को फुलझड़ी जलाते देख श्याम भी नाटक करने लगता है।
अरे नहीं श्याम, तुम्हें बिल्कुल भी पटाखे जलाने को नहीं मिलेंगे, तुम अभी छोटे हो भाई, तुम बस देखो बैठकर और कुछ भी नहीं, तुम्हें नहीं मिलेंगे पटाखे जलाने के लिए। जब तुम मेरे जितने बड़े हो जाओगे तब तुम्हें पटाखे जलाने के लिए मिलेंगे, ठीक है ना? अभी चलो शांति से बैठो, कोई भी नाटक नहीं चाहिए, चलो बैठो अच्छे से बेटा।
हाँ श्याम, तुम्हारे पापा सही बोल रहे हैं, तुम्हें पटाखे जलाने को नहीं मिलेंगे, तुम अभी छोटे हो भाई, समझा करो श्याम बेटा, बस देखो बैठकर अच्छे से। <laughs> अरे लेकिन मैं क्यों खड़ी हूँ, मैं तो पटाखे जला ही सकती हूँ। चलो जाकर देखती हूँ क्या क्या है, मैं भी जलाऊंगी। <laughs> अरे वाह, कितने सारे पटाखे हैं, लेकिन क्या जलाऊं मैं, क्या जलाऊं? अरे अरे हाँ चलो अनार जलाती हूँ, तो मेरा फेवरेट है। चलो चलो जाती हूँ। देखो सब लोग, मैं जा रही हूँ अनार जलाने। <laughs> बहुत ही ज्यादा मजा आएगा।
अच्छा राधा जरा संभल के जलाना, ठीक है ना, थोड़ा दूर ही होकर जलाना, वरना बहुत ही ज्यादा खतरनाक रहता है ये। अच्छे से जलाना, ठीक है ना?
अरे देखो तो जरा कृष्णा कितना ख्याल रखता है राधा का। हाँ राधा थोड़ा ध्यान से जलाना, ठीक है ना, देखो ध्यान से। <laughs> अच्छा मम्मी, मम्मी सुनिए ना, मुझे भी अनार जलाना है। देखिए राधा आंटी भी अनार जलाने जा रही हैं। अरे नहीं सोनम बेटा, अनार छोटे बच्चे नहीं जलाते हैं। अरे मम्मी लेकिन ऐसा क्यों, मुझे भी जलाना है, जलाने दीजिए ना। अरे नहीं सोनम मत जलाओ, देखो पीछे हो जाओ वरना उसकी चिंगारी निकलेगी दूर तक। अरे मम्मी आप सही बोली क्या, चलो मैं दूर हो जाती हूँ। अरे राधा आंटी ध्यान से।
अरे भाई मुझे ही पटाखे जलाने हैं, चलो मैं भी जलाता हूँ। हाँ हाँ चलो ये चक्री जलाऊंगा।
और यहाँ राधा अनार जलाने जा रही है। अरे मुझे तो डर लग रहा है, चलो जलाती हूँ। अरे वाह जल गया, कितना अच्छा दिख रहा है, वाह। अरे वाह, अरे वाह, सुंदर दिख रहा है सुंदर है।
अरे वाह राधा आंटी बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा।
अरे वाह राधा, तुम तो बिना डरे ही जला रही हो, कितना अच्छा दिख रहा था। अब मुझे भी जलाने का मन कर रहा है।
अरे सोनम की मम्मी तुम तो रहने ही दो, तुम तो सबसे बड़ी डरपोक हो, पटाखे से इतना ज्यादा डरती हो।
अरे वाह राधा आंटी आप तो छा गई, कितना अच्छा आपने जलाया, कितना मजा आ रहा था। <laughs> देखो सोनम।
अरे भाई मुझे भी जलाना है पटाखे, चलो मैं भी जाकर चक्री जलाता हूँ। देखो बच्चों मैं भी चक्री जलाने जा रहा हूँ, लेकिन थोड़ा दूर ही खड़े रहना, ठीक है ना? ये गोल गोल घूमता है, कहीं पर भी चला जाता है। चलो मैं जलाता हूँ। अरे ये मेरे हाथ पे ही ना जल जाए, चलो दूर होकर चलाता हूँ। हाँ नहीं तो। अरे वाह जल गया ये तो। अरे वाह कितना मजा आ रहा है।
अरे वाह अंकल बहुत ही अच्छे। अच्छा सोनम के पापा आप मुझे बोल रहे थे, आपने तो अभी एक भी पटाखा नहीं जलाया है। सबसे बड़े डरपोक तो आप हैं। मैंने तो चलो जलाया भी है, आपने तो छुआ भी नहीं।
अरे अरे सोनम की मम्मी ये क्या बात कर रही हो तुम, मैं और डरता हूँ ऐसा कुछ भी नहीं है। रुको अभी मैं तुम्हें जला कर दिखाता हूँ, फिर बोलना। ऐसा कुछ भी नहीं है कि मैं किसी से डरता हूँ। रुको अभी मैं तुम्हें अभी दिखाता हूँ। हाँ हाँ हाँ।
अरे वाह दीदी, आपने तो भाई साहब के अंदर जोश भर दिया, लगता है भाई साहब सबसे बड़ा रॉकेट जलाने वाले हैं। अरे वाह बच्चों दूर दूर हो जाओ, देखो भाई साहब सबसे बड़ा पटाखा जलाने जा रहे हैं।
अरे चंदा जी, आपने मेरे दोस्त को क्यों ललकारा? आप देखो वो भी पटाखे जलाने जा रहे हैं, अब सब लोग देखते रह जाएंगे उनको। चलो चलो सोनम के पापा, कमाल कर दो, कमाल कर दो, देखना सब आपको देखते रहेंगे। <laughs> अरे लेकिन आखिर जलाने क्या वाले हो भाई, हमको भी बताओ, हमें भी देखना है, है कि नहीं राधा? मुझे तो लगता है सोनम के पापा जा रहे हैं सबसे बड़ा रॉकेट जलाने के लिए, देखकर तो मजा ही आ जाएगा आज।
अरे हाँ पापा, सबको दिखा दीजिए कि आप मेरे पापा हो, देखना आप मेरे पापा को।
अरे हाँ भाई, तुम सब देखते रह जाओगे, देखना अभी मैं भी जलाऊंगा। चलो जलाता हूँ इसे। अरे भाई जल भी जाओ, मेरी इज्जत की धज्जियां मत उड़ा देना। जलो भाई जल्दी से जल जाओ। अरे अरे वाह, ये तो जल गया। देखो देखो मैंने भी जलाया, देखो भाई तुम सब बोल रहे थे ना मैं डरता हूँ, कहाँ डरता हूँ, देखो कितने अच्छे से जल रहा है ये, वाह मजा ही आ गया। देखो सोनम की मम्मी, तुम ही बोल रही थी ना मुझे डर लगता है, देखो देखो कितने अच्छे से जल रहा है। <laughs> कितना मजा आ रहा है। अरे वाह, तुम सब भी आ जाओ, जला कर दिखाओ मुझे, मैं थोड़ी ना किसी से डरता था। देखो भाई, <laughs> हाँ मजा आ गया।
अरे वाह सोनम के पापा, <laughs> आखिर ये क्या कर रहे हैं सोनम के पापा, ये तो फुलझड़ी जला रहे हैं, तो चिंकी भी जला लेगी। <laughs> अरे सोनम के पापा आप ये क्या कर रहे हैं? हाँ भाई हमें पता चल गया आप नहीं डरते हैं। <laughs> और यहाँ पर सभी मिलकर दिवाली मना रहे हैं। हमारी तरफ से आप सबको हैप्पी दिवाली।
हैप्पी दिवाली।
दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और हमारे साथ ऐसे ही बने रहना। Thank you.